namaskar, jai mata ki। कैसे हैं आप सब? मैं हूं सोनिया और आज एक बार फिर मैं आपको लेकर आ गई हूं प्रगति मैदान में लगे हुए trade fair में। भाई देखो, 14 तारीख से ये फेयर स्टार्ट हुआ था और 27 नवंबर तक चलने वाला है, लेकिन अब कुछ अंतिम दिन ही बचे हैं इस फेयर में विजिट करने के लिए। और साथ ही साथ अभी जैसे मैं इंट्रो स्टार्ट ही कर रही थी तो मेरे सब्सक्राइबर व्यूअर्स मुझे यहाँ पर मिल गए कि मैम आपकी video देखकर हम trade fair में विजिट करने आए हैं और ये सब आए हैं गाजियाबाद से। तो चलिए आज की video में हम कुछ नया देखने वाले हैं। पहले भी मैं 3 वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ trade fair की, अगर आपने नहीं देखी है तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आज की video में मैं आपको कुछ नया, कुछ स्पेशल जो पिछली video में कवर नहीं हो पाया था वो दिखाने की कोशिश करूंगी। तो चलिए आपको मैं बता देती हूँ, यहाँ पर पहुंचने के लिए nearest metro station supreme court है, गेट नंबर 10 से आप एंट्री कर सकते हो। टिकट लेने के लिए आपको अपने नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन से और कुछ 55 ऐसे मेट्रो स्टेशन है जहाँ पर आपको इस फेयर के लिए टिकट अवेलेबल होंगी। तो चलिए विजिट करते हैं प्रगति मैदान के trade fair में। चलिए आप भी आइए मेरे साथ। <laughs> तो चलिए स्टार्ट करते हैं video.
तो यहाँ पर मैंने एंटर कर लिया है गेट नंबर 10 से और आप देख सकते हो बहुत सारे लोग दूर दूर से इस फेयर में विजिट करने आए हैं। तो सबसे पहले आपको ये बोर्ड नज़र आते हैं, यहाँ से आपको पता चल जाता है कि किस हॉल में आपको क्या प्रोडक्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पर दो रास्ते बनाए हुए थे हॉल नंबर 12 और 10 में जाने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर फूड कोर्ट का लोकेशन दिखा रही हूँ। यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े पार्क हैं, बहुत अच्छे-अच्छे यहाँ पर फाउंटेन लगे हुए हैं जहाँ पर आप अच्छी-अच्छी फ़ोटो क्लिक कर सकते हो। तो पहले स्टार्टिंग में ना मैं आपको पूरा trade fair के pragati maidan का व्यू दिखा रही हूँ। व्हील चेयर भी यहाँ पर सीनियर सिटीजन्स के लिए आपको ईजिली मिल जाती हैं। और ये सारे रास्ते बड़े-बड़े हॉलों में जा रहे हैं जहाँ पर बहुत सारा अलग-अलग स्टेट का सामान देखने को मिलता है। स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूट के बहुत सारे स्टूडेंट्स विजिट करने आए हुए हैं ग्रुप बना बनाकर अपने स्कूल कॉलेज की तरफ से। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले एंटर हुई हूँ हॉल नंबर 12 में। तो हॉल नंबर 12 में ना आपको jewellery मिलती है और बहुत बड़ी-बड़ी ब्रांड्स के cosmetic products देखने को मिलते हैं। यहाँ पर मैं हैदराबाद के काउंटर पर आई हूँ। यहाँ पर इनके जितना भी आप पार्टी वेयर इयरिंग का कलेक्शन देख रहे हो, प्राइस रेंज है 1200, 1500, 1800, 2400, 2800। तो इस रेंज में आपको ये jewellery मिल जाती है, आप रेट कम भी करा सकते हो। तो नेक्स्ट स्टॉल मुझे यहाँ पर कुछ परफ्यूम्स का, शेविंग क्रीम्स का, मतलब ऐसे ऐसे <laughs> नाम थे ना मेरे को अब याद भी नहीं आ रहे हैं, ये सब आपको परफ्यूम्स रेंज मिल जाती है। तो नेक्स्ट मैं अतुल्या काउंटर पर आई थी। यहाँ पर ना सारे skincare, haircare के आपको प्रोडक्ट मिल जाते हैं जो कि नेचुरल बेस्ड है, मतलब सब कुछ नेचर से रिलेटेड जड़ी बूटियां, फूल पत्तियों से मिलकर यहाँ पर इनको प्रोडक्ट को बनाया गया है। आप ना इनको ना गूगल पर भी सर्च कर सकते हो। अतुल्या के जो प्रोडक्ट थे ना मुझे काफ़ी इफेक्टिव लगे थे। इसमें फेस मास्क, हेयर मास्क और बिल्कुल नेचुरल चीज़ों से बने हुए साबुन भी आपको मिलते हैं। तो भाई आयूर ब्रांड भी मुझे यहाँ पर नज़र आई थी। Ayur brand I think cosmetic की ऐसी ब्रांड है जो हमने बचपन में सबसे पहले देखी थी, जब हमारी मम्मियाँ क्रीम लगाती थी और हेयर ऑयल लगाती थी, तो ये ब्रांड भी आपको यहाँ पर मिल जाती है। शैम्पू है और ऑफ़र भी यहाँ पर आपको मिलते हैं, जब आप दो खरीदते हो तो आपको एक प्रोडक्ट फ्री मिलता है। तो एक बड़ी ब्रांड थी यहाँ पर कलर सेंस की, जिनके सारे आपको मेकअप प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं। तो ये जो भी आप प्रोडक्ट खरीदते हो ना, सब आपको टेस्टिंग भी कराते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट आपकी स्किन पर सूट करेगा, कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से प्रॉपर टेस्टिंग भी आपको यहाँ पर दी जाती है। तो पूरा मेकअप का ए टू जी प्रोडक्ट आप हॉल नंबर ट्वेल्व से परचेज कर सकते हो। तो फोर फिफ्टी की रेंज में कुछ इस तरह के हाईलाइटर आपको मिल जाते हैं। लिपस्टिक की अमेजिंग रेंज आपको अलग अलग ब्रांड में मिल जाती है। तो यहाँ पर मुझे भागलपुर के सूट्स नज़र आए थे। भाई देखो फिफ्टीन हंड्रेड में ये पूरा सूट का सेट यहाँ पर लगाया हुआ था, मतलब अनस्टिच सूट थे, कलर काफ़ी प्यारे प्यारे थे। और सूट ड्रेसेस के जो काउंटर थे ना, उन पर तो ज़बरदस्त भीड़ मैंने देखी थी। देखो भाई हॉल में आप इस तरह से बैठकर अपने घर से लाया हुआ खाना भी खा सकते हो, ठीक है। तो जब भी आप फेयर में आते हो ना, तो खाना पीना घर से लेकर आना, फूड स्टॉल पर भी आप खा सकते हो, लेकिन मैं तो यही कहूँगी कि अपने घर का खाना भी आपको ज़रूर लेकर आना है। तो नेक्स्ट यहाँ पर आपको ऐसे काउंटर मिल जाते हैं, हर तरह का सामान आपको ख़रीदने को मिलता है। और जैसे कि फेयर के लास्ट डे चले हुए हैं तो बहुत सारे ऑफ़र आपको फेयर में देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि इस वाले काउंटर पर बेडशीट थी, ब्लैंकेट थे, दोहर सेट थे, तो इनका buy one get one free का ऑफ़र भी यहाँ पर चला हुआ था। तो देखो भाई सत्ताईस नवंबर तक ये फेयर चलने वाला है, लास्ट डेज अब बचे हैं फेयर के, और बहुत सारे ऑफ़र आपको मिल रहे हैं, बहुत जगह सेल आपको नज़र आ रही है। कम से कम रेंज में आप सामान खरीद के ले जा सकते हो, जहाँ रेट कम ना हो वहाँ पर आप रेट कम भी करा सकते हो, क्योंकि मज़ेदार यहाँ पर महासेल अब चली हुई है। तो नेक्स्ट यहाँ पर मुझे सूट का स्टॉल नज़र आया था। यहाँ पर ना ट्रिपल नाइन की रेंज में सूट लगे हुए थे, लेकिन ट्रिपल नाइन के वही सूट थे जो पीछे की साइड आप टंगे हुए देखोगे वो आपको मिल जाते हैं। और इस तरह की पैंट्स मैंने देखी थी एट फिफ्टी की रेंज में, भाई गजब पैंट थी, इतने सारी सुंदर सुंदर डिज़ाइनिंग इसमें जरी की और किरोशी वर्क की थी ना। तो अलग कलेक्शन अगर आपको ख़रीदना है तो आप दिल्ली के प्रगति मैदान में लगे हुए trade fair में आकर खरीद सकते हो। जितने भी क्लोथिंग के मैंने यहाँ पर स्टॉल शॉप्स देखी थी ना भाई, उनमें ज़बरदस्त भीड़ मुझे नज़र आई थी। और ये वाला जो स्टॉल था ना भाई, इतना प्यारा था, प्योर जॉर्जेट क्रेप शिफॉन की आपको साड़ियाँ यहाँ पर मिल जाती हैं पच्चीस सौ पैंतीस सौ रुपये की रेंज में। और इन्होंने भी यहाँ पर काफ़ी डिस्काउंट एंडिंग डेज में फेयर में लगा दिया है। तो ये सब आपको प्योर में मिलेंगे। और जो उनकी डिज़ाइनिंग है ना, सिंपल सोबर एकदम डॉक्टर इंजीनियर टीचर का जो टेस्ट होता है ना साड़ियों का, वो आपको यहाँ पर मिलता है। यहाँ पर मैं आपको इनके डिज़ाइन प्रिंट दिखा रही हूँ। प्योर क्रेप में ये वाली साड़ी है थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की। और देख रहे हो ना, पूरा डिजिटल प्रिंट इसमें आएगा, मतलब कोई भी तड़क भड़क चमकीलापन इनमें कुछ भी नहीं है, कोई भी मतलब सिंपल सोबर साड़ियाँ ये आपको मिलती हैं। देख रहे हो ना, बहुत अमेजिंग कलेक्शन फेयर में आप परचेज कर सकते हो। बस कुछ ही दिन फेयर के अंतिम दिन बचे हैं, आप जल्दी से प्रोग्राम बना सकते हो आने का, नहीं तो भाई अब ये मौका आपके हाथ से निकल जाएगा। आप कितनी अच्छी अच्छी शॉपिंग कर सकते हो। शॉपिंग भी नहीं करनी है ना, मौज मस्ती करने के लिए बहुत सारी चीज़ें इस फेयर में आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि कुछ चीज़ें आपको महंगी लग सकती हैं, कुछ चीज़ आपको ऐसा लग सकता है कि हाँ भाई हमारे यूज़ की नहीं है। भाई ऐसा कुछ नहीं है, खरीदना है खरीदो, नहीं खरीदना मत खरीदो, लेकिन अस्सी रुपये की टिकट से आप पूरे फेयर को पूरा दिन विजिट कर सकते हो, बहुत एंजॉय कर सकते हो पूरी फैमिली के साथ। बच्चे भी बहुत एंजॉय कर रहे हैं इस फेयर में। बड़ी बड़ी ब्रांड्स के आपको सारे सामान मिल जाते हैं, जैसे यहाँ पर डिश वॉशर है, हैंड वॉश है। तो अपनी शॉपिंग करके अतुल्या से मैं नेक्स्ट हॉल में जा रही हूँ और एक हॉल से दूसरे हॉल में आप इस तरह से जा सकते हो। आपको कुछ इस तरह के हेल्पिंग एरो भी देखने को मिलते हैं। तो इस फेयर में ना मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स मुझे मिले थे जो कि मेरी वीडियो देखकर फेयर में विजिट करने आए थे। तो चलिए आप भी मिलिए उनसे।
क्या नाम है आपका? पूजा। पूजा मैम मिली है, नांगलोई से आई है। देख लो भैया, वीडियो देखकर आए हैं लोग। आपका सुबह देखा था ना। अच्छा अच्छा, ये वही है। जी जी, कहाँ से आए आप?
हम लोग प्रतापगढ़ बुलाई बाग से। आपने सूरजकुंड मेले की भी डाली थी।
जी जी जी, चलो भाई हम तो बहुत नियर हो गए हैं। क्या नाम है आपका? सिमरन। थैंक यू. अच्छा लगा फेयर में, वीडियो से नॉलेज मिली है? थैंक यू, एंजॉय कीजिए। यहाँ प्रियंका मैम मिली है मुझको, अंसारी रोड से आई हैं और कह रही है हमारा ब्लॉग देखकर ही यहाँ पर इन्होंने विजिट किया है। तो मैम वीडियो कैसी लगी आपको?
बहुत अच्छी, इन्फॉर्मेशन पूरी होती है।
बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली है। ओके ओके, थैंक you.
मैं आपकी हर देखती हूँ वीडियो, लाजपत नगर, सदर बाजार तो बहुत जाती हूँ।
अच्छा अच्छा, जी जी जी, जी जी।
सारी विजिट।
भाई ये मेरे सब्सक्राइबर हैं और इन्होंने मुझे बताया कि सदर की वीडियो बहुत देखते हैं मेरी और trade fair में भी वीडियो देखकर आए हैं। ये पूजा है, ये इनकी बेटी किट्टू है और ये है छवि। ठीक है, चलो किट्टू एंजॉय करेंगे हम फेयर में, हैं? <laughs>
तो नेक्स्ट हॉल में मैं यहाँ पर आई थी। यहाँ पर ना आपको कुछ बड़ी बड़ी मशीनें देखने को मिलती हैं, जैसे कि किसी भी अनाज का या किसी भी चीज़ का, जैसे सरसों का तेल आपको निकालना है, कुछ बिजनेस आइडिया आप इस फेयर से ले सकते हो। यहाँ पर ना सरसों का तेल निकल रहा था, देखो बिल्कुल प्योर ऑयल आपको यहाँ पर इस मशीन ने निकाल कर दे दिया है। तो इस तरह की अगर आप अपने बिजनेस के लिए मशीनें खरीदना चाहते हो, आटा चक्की है और तेल निकालने वाली मशीनें हैं, तो इस फेयर से आपको काफ़ी हेल्प मिल जाती है। और भाई ये मसाजर मशीन तो इतनी अमेजिंग होती है ना, बहुत लोग इनको खरीद रहे हैं। जैसे कि भाई आजकल तो हम लोगों के शरीर में कहीं ना कहीं दर्द रहता ही रहता है, सर्दियों में तो ये दर्द और भी बढ़ जाता है। तो इस तरह की मसाजर मशीनें भी आपको फेयर में मिल जाती है। यहाँ पर बैठकर आप ना बहुत अच्छे से मसाज करा सकते हो और तीन हज़ार रुपये की रेंज में ये आपको मिल जाती है। तो यहाँ पर जितने भी व्यूअर्स कस्टमर आए हुए थे सब डेमो लेकर जाते हैं। जो भी जिस तरह का पेन हो ना आपको उस तरह की आप मशीन खरीद सकते हो। तो यहाँ पर ना कुछ मुझे डिजिटल मशीनें दिखी थी जिसमें टेम्परेचर आ जाएगा, टाइमिंग आ जाएगी और भी काफ़ी बहुत सारी चीज़ें ये आपको बता देते हैं। तो उस तरह के बिजनेस आइडिया आपको यहाँ से मिल जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर ना कैंट आरओ का एक वो देखा था स्टॉल, यहाँ पर आपको आरओ में भी डिस्काउंट मिल रहा है। मतलब एंडिंग डेज में ना काफ़ी डिस्काउंट मैंने बहुत सारी चीज़ों में देखा था। जो चीज़ आपको लगेगी ना महंगी है, लेकिन फेयर में आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा और थोड़ा बहुत आप अपनी तरफ से भी कम करा सकते हो। तो यहाँ पर मैं आज की वीडियो में आपको फेयर का व्यू, फेयर का माहौल दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। तीन वीडियोस मैं पहले भी डाल चुकी हूँ। और हॉल नंबर टेन में जब आप आते हो ना, वेजले के काउंटर पर भी आपको बहुत रश मिलता है, क्योंकि वेजले के फ्रोज़न फूड सोया से बने होते हैं और इनका टेस्ट इतना अमेजिंग होता है ना कि लोग उनको टेस्ट भी कर रहे हैं यहाँ पर लाइव काउंटर पर और खरीद खरीद कर भी लेकर जा रहे हैं। तो हॉल नंबर टेन में आके आप वेजले फूड खा सकते हो। कुछ इस तरह के बोर्ड आपको नज़र आते हैं, गुमशुदा केंद्र यहाँ पर बनाया गया, खोया पाया केंद्र यहाँ पर बनाया गया। मतलब पूरे फेयर में बहुत अच्छी सुविधा यहाँ पर की गई है। किसी भी तरह का कोई भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। हेल्प के लिए आपको पुलिस भी जगह जगह देखने को मिलती है। तो नेक्स्ट यहाँ पर मैं आई थी, यहाँ पर भी ना सारी मुझे कोरियन jewellery नज़र आई थी, कोरियन हेयर एसेसरीज आपको नज़र आती हैं। तो इस वाले स्टॉल पर ना इतनी ज़बरदस्त भीड़ देख रहे हो, क्योंकि सारा यहाँ पर हेयर एसेसरी आइटम सेल हो रहा था। इस तरह की पिन क्लिप्स आपको कोरिया की देखने को मिलती है और हमेशा ही इतनी भीड़ इस काउंटर पर मुझे नज़र आती है। और प्राइस रेंज भी कुछ ज़्यादा नहीं थी, पचास रुपये से स्टार्ट थी। मेकअप बैंड भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। नीचे सेल आप देख रहे हो ना पचास पचास रुपए में, तो सस्ता कलेक्शन आपको फेयर में मिलता है। आर्चीज का इतना क्यूट टॉय का कलेक्शन मुझे यहाँ पर नजर आया था। अब ये मोर देखो पाँच सौ और छः सौ रुपये की रेंज में आपको ये आर्चीज के मोर मिल जाते हैं। भाई इतने प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर टॉयज आपको आर्चीज के देखने को मिलते हैं। हर चीज़ आपको फेयर में देखने को मिलती है। ऐसे ऐसे दूसरे स्टेट्स की आपको सामान देखने को मिलता है, हस्तशिल्प देखने को मिलती है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर लूट प्राइस भी नज़र आ रहा है, निन्यानवे रुपये से आर्चीज प्रोडक्ट की रेंज यहाँ पर स्टार्ट थी और सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये तक, हाईएस्ट रेंज पाँच सौ निन्यानवे थी, जिसमें कि आप इस तरह के मग ले सकते हो। अब ये वाला मग मुझे समझ नहीं आया था, तीन जने इसको कैसे पियेंगे, मतलब तीन हैंडल थे इसमें। तो जो लोग एक दूसरे से ज़्यादा प्यार करते हैं, भाई बहन है या फ्रेंड्स है, तो एक ही कप में चाय पी सकते हो। इस तरह की डायरीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आई थी, इनकी रेंज भी 99 से स्टार्ट थी। और बच्चों का ये बहुत फेवरेट काउंटर था, बच्चे तो यहाँ पर ना लगे पड़े थे छोटी छोटी डायरी एल्बम लेने के लिए, कुछ नॉलेज वाली डायरियाँ भी यहाँ पर थी। तो अलग अलग स्टेट का और कंट्रीज़ का मैंने यहाँ पर होम डेकोर आइटम देखा था। तो इस वाले स्टॉल पर सारा ना वुडन आइटम था, इस तरह के छोटे छोटे स्टूल टेबल मुझे नज़र आए थे जो कि काफ़ी हैवी बढ़िया क्वालिटी में थे। तो ऐसा प्रोडक्ट जो हमें खरीदना होता है लेकिन हम खरीद नहीं पाते हैं क्योंकि वो हमारे नियर कहीं मिलता नहीं है, तो वो ऐसा सामान आप trade fair से परचेज कर सकते हो। काफ़ी अच्छा homedecore आइटम आपको यहाँ पर खरीदने को मिलता है। और मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि इस फेयर की तीन वीडियोस मैं पहले भी अपलोड कर चुकी हूं अपने चैनल पर। जो कलेक्शन आपको इस video में नज़र नहीं आएगा वो आप उन वीडियोस में देख सकते हो। तो सारी video देख डालो मेरे चैनल पे जाके trade fair की, और जल्द से जल्द यहाँ पर आने का प्लान करो क्योंकि बहुत कम दिन बचे हैं, सिर्फ चार पाँच दिन ही इस फेयर के बचे हैं। सत्ताईस नवंबर को लास्ट डे यहाँ पर इस फेयर का होगा, तो आप जल्दी से प्लान कर सकते हो। अपने नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन से आप फेयर की टिकट परचेज कर सकते हो। ऑनलाइन पेटीएम के थ्रू भी आप अपनी टिकट्स बुक करा सकते हो। तो बहुत ईजीली आपको यहाँ की टिकट्स अवेलेबल हो जाती हैं। तो यहाँ पर मैं आपको homedecore आइटम दिखा रही हूँ। मतलब इस फेयर में ना पूरी फैमिली के लिए, छोटे से बड़े जितने भी सीनियर लोग होंगे ना, उनकी ज़रूरत का आपको सारा सामान मिलने वाला है। homedecore आइटम की तो गजब कलेक्शन आपको मिलती है, क्योंकि जितने भी डिफरेंट स्टेट हैं हमारे देश के, हर स्टेट का आपको वहाँ पर क्लोथिंग, फैब्रिक और homedecore, उनका जो हाथों से बना हुआ सामान होता है वो आपको मिलता है। यहाँ पर केंद्रीय सुविधा केंद्र मैं आपको दिखा रही हूँ। जो भी आपकी कोई प्रॉब्लम हो तो आप इस तरह के बोर्ड यहाँ पर देख सकते हो, मे आई हेल्प यू का, जो भी आपकी प्रॉब्लम हो आपकी यहाँ पर सॉल्व हो सकती है। तो बड़ी-बड़ी ब्रांड्स आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं जिनका प्रोडक्ट आप टेस्ट करके खरीद सकते हो। यहाँ पर ना डाबर की कुछ वैद्य शक्ति वाली चाय की टेस्टिंग हो रही थी और वाकई वो अच्छी थी, टेस्ट में काफ़ी कड़क चाय थी। भाई मैं तो कड़क चाय पीने वाली हूँ <laughs> तो यहाँ पर मैंने चाय भी टेस्ट की थी। ये वाली वैदिक टी आपको मिलती है डाबर की। तो यहाँ पर इस तरह से बड़ी-बड़ी ब्रांड्स की मार्केटिंग हो रही है। आप ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से खरीदो, यहाँ से भी खरीद सकते हो। आपके नियरेस्ट शॉप पर, मॉल में, कहीं पर भी स्टोर में आप इजीली खरीद सकते हो। और खाने पीने की भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन भेलपूरी तो मेरी बहुत फेवरेट है, तो मैंने यहाँ पर अपनी पेट पूजा भेलपूरी से की थी। तो खाने पीने के बहुत सारे स्टॉल आपको मिलते हैं, अलग-अलग स्टेट का आप खाना खा सकते हो, देश के हर राज्य का खाना आपको फूड कोर्ट पर खाने को मिलता है। और सबसे सुकून वाली चीज़ इस फेयर की जो थी, ये थी हरि दर्शन धूप होती है ना, जो उनकी तरफ से लगाया हुआ ये राम दरबार। और मन को शांति जब मिलती है जब ये हरि दर्शन के चंदन का तिलक आपको लगाते हैं। भाई फेयर की सबसे सुकून शांति वाली चीज़ ये है, हरि दर्शन धूप का ये राम दरबार। तो ये चीज़ बहुत अच्छी इस फेयर की थी। तो हॉल से निकलकर आप खुले आसमान के नीचे भी इस तरह के स्टॉल काउंटर देखते हो, जहाँ से शॉपिंग करने वालों की भीड़ आपको बहुत नज़र आती है। हर स्टॉल पर आपको इस तरह की भीड़ पूरे फेयर में देखने को मिलती है। बहुत लोग शॉपिंग कर रहे हैं, सस्ती सस्ती शॉपिंग भी यहाँ से लोग करके जा रहे हैं। चद्दरें खरीदो, footwear खरीदो। और नेक्स्ट दोबारा से मैं आपको फिर से यहाँ पर हॉल में लेकर आई हूँ। तो एक हॉल में जब आप एंटर करते हो ना, तो उसी के अंदर आपको तीन चार हॉल नज़र आते हैं। अब हॉल नंबर फाइव में मैं आपको लेकर आई हूँ।
तो इस हॉल में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण से जुड़ी हुई कुछ योजनाएं आपको नज़र आती हैं जो कि सरकार की तरफ से हमारे स्वास्थ्य के लिए चलाई गई हैं। यहाँ पर आयुष्मान भवा का प्रोजेक्ट लगा हुआ था, पूरा इसमें दिखाया गया है कि किस तरह से इस योजना के अंतर्गत लोगों का इलाज किया जाता है, डॉक्टर नर्सेज उस उनकी किस तरह से मदद करते हैं इलाज के लिए। तो ये सारा डेमो आपको आयुष्मान भारत का नज़र आता है। मोदी जी के साथ आप यहाँ पर सेल्फी भी ले सकते हो। तो इस तरह की यादें आपको यहाँ पर नज़र आती हैं। अब इन मैम को देखो कितनी मौज मस्ती कर रही हैं, अपनी रील बना रही हैं आराम से थाईलैंड के काउंटर पर आकर, थाईलैंड के हॉल में आकर। भाई देखो इसी मौज मस्ती को करने के लिए लोग फेयर में आए हुए हैं।
Made in Thailand shopping, winter wear kurtis at 1000. Do have a look. Designer wear collection from Thailand. Do have a look.
जब आप हॉल नंबर फाइव में आते हो आपको अजरा थाईलैंड का ये स्टॉल नज़र आता है। भाई इनका विंटर वियर कलेक्शन इतना गजब है, सिर्फ हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ रुपये की रेंज में आप थाईलैंड का विंटर वियर खरीद सकते हो। और इनके स्टॉल पर आप देख सकते हो कितनी ज़बरदस्त भीड़ है, क्योंकि कलेक्शन इतना अमेजिंग है ना। पोलो नेक में आपको वन पीस ड्रेसेस मिल जाती हैं, कॉर्ड सेट मिल जाते हैं और ये सारे ना आपको वेलवेट फैब्रिक में मिलते हैं। तो नई नई डिज़ाइनिंग ना दो चार दिन से मैं देख रही हूँ ऐड हो गई हैं। तो इस वाले स्टॉल से मैंने शॉपिंग भी की थी, अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने यहाँ से क्या परचेज़ किया है। यहाँ पर आप सारा कलेक्शन देख सकते हो, प्राइस रेंज देख सकते हो। ये छोटे से स्टॉल में ना इतनी भीड़ मिलती है क्योंकि इनका कलेक्शन ही अमेजिंग है। तो यहाँ पर मैंने अपने लिए ये ड्रेस परचेज़ की थी ट्वेल्व हंड्रेड की रेंज में। तो भाई जब भी आप हॉल नंबर फाइव में आते हो तो अजरा थाईलैंड पे ज़रूर विजिट करना। विंटर कलेक्शन आप बहुत अच्छा इस स्टॉल से खरीद कर लेकर जाने वाले हो। तो इस तरह की हेल्पिंग एरो आपको जगह जगह देखने को मिलती है। स्टेज पर परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हो। तो आपको बैठने के लिए इस तरह का स्पेस स्टेज के सामने नज़र आता है, आप थोड़ा आराम भी कर सकते हो, एंजॉय भी कर सकते हो। तो पूरे फेयर में एंजॉय के लिए, मौज मस्ती के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसीलिए इस फेयर में लोग विजिट करने आए हुए हैं। अब मैं फाइनली आ गई हूँ हॉल नंबर सिक्स में। एक से लेकर चौदह तक आपको हॉल मिलेंगे, एक एक करके आप अलग अलग हॉल में जाएंगे, सामान देखेंगे, परचेजिंग करेंगे, मौज मस्ती करेंगे। तो हॉल नंबर सिक्स में मुझे यहाँ पर सारा सामान दिखा था जिसमें क्लोथिंग थी और यहाँ पर मैं गुजरात के स्टॉल पर आई थी। यहाँ पर मुझे कुछ हैंडमेड jewellery नज़र आई थी। ये की चेन मुझे नज़र आए थे हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में और जो कि बहुत प्यारे लग रहे थे, हाथों से बने हुए फैब्रिक एम्ब्रॉयडरी के साथ इनको बनाया गया था। पॉम पॉम भी लगाई हुई थी। नेक पीसेस jewellery आपको बहुत मिल जाती है पूरे फेयर में। जिस भी आप हॉल में जाओगे ना, हर तरह के स्टेट में आपको jewellery मिल जाएगी, हाथों से बनी हुई भी। तो यहाँ पर गुजरात के स्टॉल पर आपको बेडशीट मिल जाती है, कुशन कवर मिल जाते हैं, साड़ियाँ मिल जाती हैं, मतलब क्लोथिंग का अमेजिंग कलेक्शन आप यहाँ से परचेज करके लेके जाने वाले हो। आज की video में मैं आपको हॉल का व्यू दिखा रही हूँ कि किस हॉल में किस तरह का कलेक्शन आपको मिलेगा। यहाँ पर सूट्स थे सिल्क फैब्रिक में, मतलब आगे से तो सिल्क का फैब्रिक था लेकिन जो अंदर था वो कॉटन का था। जो अस्तर वाली जगह होती है ना सूट के अंदर, तो ये कह रहे थे इसको हमने इसी तरह से वीव किया है कि बाहर से वो सिल्क का नज़र आए और अंदर की साइड से कॉटन का नज़र आए। तो इस तरह की कारीगरी आपको इस फेयर में डिफरेंट स्टेट्स की देखने को मिलती है। पूरा कलेक्शन मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ, एक एक हॉल पे किस किस तरह का सामान आपको मिलता है। कुछ हॉल आपको ऐसे मिलेंगे जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा भीड़ नज़र आएगी, कुछ हॉल आपको ऐसे नज़र आएंगे जहाँ पर आपको भीड़ नहीं मिलेगी। आप आराम से विजिट कर सकते हो, एक एक चीज़ को देख सकते हो, खरीद सकते हो। और यहाँ पर मैंने एक स्टॉल देखा था, लेदर से बने हुए कुछ एनिमल यहाँ पर बनाए हुए थे। और ये जो बड़े वाला घोड़ा देख रहे हो ना, ये आपको पाँच सौ रुपये में मिल जाता है। क्वालिटी मुझे अच्छी लग रही थी, भैया कह रहे थे लेदर से बना हुआ है। तो घर के show pieces, home decor item भी आप सस्ते से सस्ते खरीद सकते हो। अब यहाँ पर देखो, ये दुपट्टा था प्योर सिल्क में। ऐसा दुपट्टा ना मैंने मार्केट में कभी नहीं देखा है। ये पैंतीस सौ रुपये का इन्होंने मुझे दुपट्टा बताया था, मल्टी शेड में, प्योर सिल्क में ये आपको मिलेगा। और इतना लंबा चौड़ा दुपट्टा था ना ये कि सिंगल बेड की चादर के बराबर ये पूरा दुपट्टा था। तो यहाँ पर मैं आपको सारे काउंटर्स दिखा रही हूँ कि jewellery के, साड़ियों के और खादी जो फैब्रिक होता है ना, खादी, उस फैब्रिक के भी आपको यहाँ पर कपड़े मिल जाते हैं। ब्लाउज़ देखो, ब्लाउज़ है, टॉप है, सूट है, कुर्तियाँ हैं और कुछ स्टाइलिश डिज़ाइनर आपको खादी में कुर्तीज़ मिल जाती है। इनकी रेंज है हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ, अट्ठारह सौ, बाईस सौ, क्योंकि कुछ टॉप हैं, कुछ सूट है, सबकी रेंज आपको डिफरेंट मिलती है। लेकिन कलेक्शन बहुत अच्छा है। खादी के फैब्रिक में ये आपको टॉप सूट मिलते हैं। तो इसमें साइजेस भी आपको काफ़ी अच्छे अच्छे मिल जाते हैं, स्मॉल, मीडियम, लार्ज, एक्सेल तक ये आपको मिल जाते हैं। कॉर्ड सेट भी मैंने यहाँ पर बाईस सौ रुपये की रेंज में खादी का देखा था। अंगरखा स्टाइल में आपको ये कुर्ती भी मिल जाती है। देखो भाई, खादी लवर है, जो खादी के कपड़े से प्यार करते हैं, उनको पहनना पसंद करते हैं, वो आपको मिल जाते हैं। और कुछ स्टेट्स की आपको यहाँ पर कारीगरी हस्तशिल्प देखने को मिलती है, किस तरह से लकड़ी पर उन्होंने कारीगरी करके इन मूर्तियों को बनाया हुआ है। तो ये सारा कलेक्शन आपको देखने को मिलता है। हर स्टॉल में, हर हॉल में आपको डिफरेंट कलेक्शन, डिफरेंट चीज़ें, डिफरेंट कल्चर देखने को हर स्टेट का मिलता है। यहाँ पर कृष्णा जी की मूर्ति बनाई थी लकड़ी से। देखो भाई, लकड़ी को कितना सुंदर रूप इन्होंने दिया हुआ है। किस तरह से जो हमारे देश के कारीगर हैं वो एक साधारण सी लकड़ी को कितना खूबसूरत बना देते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर ना मध्य प्रदेश की मुझे बेडशीट नज़र आई थी। मतलब ये वाली बेडशीट तो भाई मार्केट में कहीं मिलेंगी नहीं, अलग ही क्वालिटी वैरायटी में मैंने ये देखी थी।
और कश्मीर के भी आपको स्टॉल्स, काउंटर शॉप्स बहुत मिलती हैं, उसमें ना पूरा कश्मीर का ही कलेक्शन आपको नज़र आएगा। कश्मीर के सूट, फिरन, ये सब आपको देखने को मिलते हैं पूरी कश्मीरी कढ़ाई के साथ। तो इस तरह की परचेजिंग अगर आपको करनी है, कश्मीर के कपड़े खरीदने हैं, फिरन खरीदनी है, जैकेट खरीदनी है और सर्दियों में आप इस तरह का कलेक्शन पहनना चाहते हो तो इस फेयर में आ सकते हो। यहाँ पर बारह सौ रुपये की रेंज में मैंने ये हैंडबैग देखे थे। आ, ये बारह सौ रुपये का था। लेदर पे ना कश्मीरी कढ़ाई की हुई थी इन्होंने, प्योर लेदर में आपको मिलेगा। और ये जो एम्ब्रॉयडरी आप देख रहे हो ये कश्मीरी कढ़ाई है, ठीक है। तो पर्स में, हैंडबैग में और कपड़ों में आपको कश्मीरी कढ़ाई के बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। बारह सौ रुपये का बताया था भाई, देखो एंडिंग डेज चल रहे हैं, आप अपने रेट भी ज़रूर बोलना, इस डर से बिल्कुल भी मत आना कि भाई फेयर में तो बहुत महंगा सामान मिलता है। एक बार आप अपने रेट ज़रूर बोल कर देखना। मैं बहुत लोगों को देखती हूँ और जो भी मैं भी परचेजिंग करके आई हूँ ना, मैं भी रेट कम करा के बार्गेन करा कर ही लेकर आई हूँ। ऐसा नहीं है कि रेट ज़्यादा लगे और हम निकल पड़े, <laughs> ऐसा कुछ भी नहीं होता है। फेयर से डरने की ज़रूरत नहीं है प्राइस रेंज को लेकर। तो बच्चों के लिए आपको लकड़ी के खिलौने भी यहाँ पर बहुत सारे काउंटर पर देखने को मिलते हैं, ये सब लकड़ी से बने हुए हैं। और सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी थी, बच्चे इनको खरीदने में बहुत इंटरेस्टेड थे। देखो हम तो यही सोचते हैं ना हमारे बच्चे सिर्फ चाइनीज़ खिलौनों से ही खेलना पसंद करेंगे, लेकिन जब आप उनको इस फेयर में लेकर आते हो ना तो वो बहुत एंजॉय करते हैं। लकड़ी के खिलौनों को खरीदने के लिए भी बच्चे अपने मम्मी पापा से बहुत जिद कर रहे थे। तो इंडियन ब्रांड के आप भारतीय खिलौने लकड़ी से बने हुए अपने बच्चों को दिला सकते हो, लाइफ लॉन्ग होंगे और बच्चे भी इनको खुश हो जाएंगे पाकर। देख रहे हो ना कितने सारे बच्चों की भीड़ लगी हुई है, परचेजिंग कर रहे हैं। तो एक शीशा भी मुझे यहाँ पर नज़र आया था। भाई हम लेडीज़ को तो दिन में शीशा कई बार देखने की आदत होती है, तो trade fair के इस हॉल में आपको शीशा भी मिल जाता है। तो यहाँ पर मुझे ना लकड़ी से बने हुए ये वाले आइटम बहुत पसंद आए थे। भाई इतने प्यारे थे ना, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारे कारीगर लकड़ी को किस तरह का सुंदर रूप दे देते हैं। अब ये बड़ा सा जो आप चक्र देख रहे हो ना, इसमें लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्तियां बनी हुई थी लकड़ी की, इतनी सुंदर लग रही थी। तो ये सारा डिफरेंट कलेक्शन आपको इस फेयर में देखने को मिलता है। तो इस video में मैंने आपको कुछ अलग कलेक्शन दिखाने की कोशिश की है, क्योंकि फेयर इतना बड़ा है वो एक दो video में नहीं आ सकता है, इसलिए मैंने तीन चार वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड की हुई हैं इस फेयर की। अगर आप आ सकते हैं फेयर में विजिट करने तो आप ज़रूर आएँ, अगर नहीं आ सकते हैं, दूर रहते हैं, आने में कोई दिक्कत है, तो आप उन वीडियोस को देखकर एंजॉय कर सकते हो, घर बैठे बिठाए trade fair का मज़ा ले सकते हो। तो हर video में आपको डिफरेंट कलेक्शन, डिफरेंट हॉल मैंने पूरा पूरा दिखाने की पूरी पूरी कोशिश की है। तो इस तरह के आपको यहाँ पर पूजा पाठ से रिलेटेड भी सामान मिल जाते हैं। यहाँ पर ये जो आप दुर्गा माता की आ, फ़ोटो देख रहे हो ना, इसके अंदर ये किसी पेड़ के तने के मटेरियल से बनाई गई है, मतलब नेचुरल चीज़ें आपको मिलती है। ये कुछ पेड़ में से निकलता है, ये और इसी की हेल्प से इन्होंने इसको पूरा हाथों से क्या रूप ही दे दिया है, मतलब भगवान की सुंदर सुंदर यहाँ पर इन्होंने मूर्तियाँ बना दी हैं, फ्रेमिंग करी हुई भी आपको मूर्तियाँ यहाँ पर मिल जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको फेयर में पूरी पूरी दिखाने की कोशिश की है। बहुत एंजॉय आप फेयर में करने वाले हो, तो जल्द से जल्द विजिट कीजिए, नहीं तो video से ही एंजॉय कीजिए, घर बैठे बिठाए प्रगति मैदान में घूमिए। और जाते जाते video को जल्दी से लाइक करके ज़रूर जाना।
तो चलिए, ये था मेरा 2023 नवंबर का trade fair का व्लॉग। आई होप आपको पसंद आया होगा और अगर पसंद आया तो जल्दी से जल्दी विजिट कीजिए आकर, क्योंकि 27 तारीख तक ही ये फेयर आपको यहाँ पर मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में। टिल then bye, jai mata ki.